Hello friends, welcome to Tech Streamer YouTube channel. दोस्तों YouTube के स्टार्टिंग फेज में 1000 Subscribers एंड 4000 घंटे का Watch Time कंप्लीट करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल काम होता है और दोस्तों ज़रूरी भी होता है क्योंकि इसके बाद ही आपका चैनल मोनेटाइज हो पाता है और आप YouTube के ऊपर से अपनी अर्निंग पैसे कमा सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको अपने YouTube के ऊपर 1000 Subscribers और 4000 घंटे का Watch Time कंप्लीट करने में प्रॉब्लम आ रही है तो दोस्तों आज का वीडियो स्पेशली आपके लिए है, क्योंकि दोस्तों आज मैं आपको एक बहुत ही कमाल की ट्रिक बताने वाला हूं। बिल्कुल जेन्युइन ट्रिक है दोस्तों और इसके मदद से आप अपने YouTube चैनल को प्रमोट कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में। तो दोस्तों इसके लिए आपको Google Ads का यूज़ करना है। Google Ads दोस्तों बिल्कुल जेन्युइन एंड सेफ तरीका होता है अपने YouTube चैनल को प्रमोट करने का और इसके थ्रू दोस्तों आप अपने चैनल के ऊपर Subscribers गेन कर सकते हैं और Watch Time को भी कंप्लीट कर सकते हैं। तो अभी Google Ads के ऊपर एक ऑफर चल रहा है जहां पे आपको दो हज़ार रुपए का एड क्रेडिट फ्री में मिल जाता है कि दोस्तों आप अपने YouTube videos को फ्री में प्रमोट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों इसके साथ साथ कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस लगे हुए हैं, तो कैसे कैसे आपको क्या क्या चीज़ें करनी है और आप कैसे अपने वीडियोस को प्रमोट करके काफ़ी आसानी से subscribers and watch time complete कर सकते हैं, सारी चीज़ें बताऊंगा इस वाले वीडियो के अंदर। उसके पहले दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारे लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको गूगल क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है। यहाँ पे दोस्तों आपको सिंपली गूगल के ऊपर सर्च करना है Google Ads और Google Ads सर्च करने के बाद दोस्तों आपके सामने ये वाला लिंक आ जाता है। यहाँ पे आपको साइन अप का ऑप्शन मिल जाता है, तो आपको इसी साइन अप वाले लिंक के ऊपर क्लिक कर देना है। दोस्तों इसके बाद आपके सामने Google Ads का पेज यहाँ पे ओपन हो जाता है। यहाँ पे दोस्तों आपको सबसे पहले अपना ईमेल आईडी यहाँ पे एंटर करना होता है। सो यहाँ पे आप वही ईमेल आईडी यूज़ कीजिए जिससे आपका यूट्यूब अकाउंट बना हुआ है। सो दोस्तों यहाँ पे आपको अपना सिंपली ईमेल आईडी लिख देना है। इसके बाद I am not a robot के ऊपर क्लिक करना है और इसके बाद आपको यहाँ पे वेरिफिकेशन को कंप्लीट करना होता है। और इसके बाद दोस्तों आपको सिंपली गेट ऑफर कोड के ऊपर क्लिक करना है और इसके बाद दोस्तों सिंपली आपको गेट स्टार्टेड का एक बटन दिखता है, उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने Google Ads का एक नया पेज ओपन होता है, कुछ इस तरीके का यहाँ पे आपको इंटरफेस देखने के लिए मिलता है। सो यहाँ पे आपको सबसे पहले अपना एक एड कैंपेन क्रिएट करना होता है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है। यहाँ पे नीचे में आपको स्विच टू एक्सपर्ट मोड का एक ऑप्शन दिख जाता है, आपको सिंपली उसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पे दोस्तों आपको अपना पूरा एक एड कैंपेन क्रिएट करना पड़ता है और कई सारी डिटेल्स यहाँ पे आपको फिल करनी पड़ती है। तो जैसे जैसे मैं बता रहा हूँ आपको सारी चीजें यहाँ पे फिल करनी है। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले अगर मैं आपको अपना जीमेल अकाउंट दिखाता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास एक ईमेल आया है Google Ads की तरफ से और यहाँ पे आप देख सकते हैं दो हज़ार रुपये का क्रेडिट मुझे यहाँ पे मिल चुका है। एक कूपन कोड यहाँ पे मिलता है जिसको मुझे यूज़ करना होगा ये क्रेडिट क्लेम करने के लिए। सो ये मेल आपको सेम टू सेम आ जाता है। सो अब हम चलते हैं अपने एड कैंपेन की तरफ। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले आपको प्रोडक्ट एंड ब्रांड का जो ऑप्शन दिखता है उसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक कर देना है।
इसके बाद यहाँ पे दोस्तों आपको वीडियोस को चूज़ करना है और नेक्स्ट वाले ऑप्शन को आपको सिंपली स्किप कर देना है, जैसा है वैसे ही छोड़ देना है और कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने एक नया पेज यहाँ पे ओपन हो जाता है। यहाँ पे आपको और भी कई सारी डिटेल्स यहाँ पे फिल करनी है। सो टर्म्स एंड कंडीशंस क्या है वो भी आपको बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा देखते रहिए। अब आपको दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे अपना YouTube स्टूडियो ओपन कर लेना है और जिस भी वीडियो का आप प्रमोट करना चाहते हैं वो वीडियो आपको वहाँ पे सिलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पे दोस्तों ये मेरा एक सेकंड अकाउंट है, इसको मैं यूज़ नहीं करता हूँ, सिर्फ एक ही वीडियो है इसके ऊपर। सो बस मैं आपको एक डेमो करके दिखा देता हूँ कि कैसे कैसे आपको क्या क्या करना है। सो यहाँ पे दोस्तों ये मेरा वीडियो है, इसका जो नाम है वो है टेक वीडियो सिंपली। सो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले आपको कैंपेन नेम यहाँ पे एंटर करना होता है। तो इस जगह पे आपके वीडियो का जो भी टाइटल है आपको सेम टू सेम यहाँ पे यूज कर लेना है। सो ये टाइटल है, मैंने इसको यूज कर लिया यहाँ पे। अब यहाँ पे दोस्तों इसके बाद बजट एंड डेट्स का ऑप्शन है। सो यहाँ पे आपको अपने ऐड के लिए एक बजट यहाँ पे चूज करना होता है। सो मान लीजिए दोस्तों मैं यहाँ पे एक हज़ार रुपये का बजट यहाँ पे लगा देता हूँ। उसके बाद आपको डेट चूज करना है कि कौन से कौन डेट तक आपको यहाँ पे एड्स चलाने हैं। सो आपको एक महीने का यहाँ पे डेट चूज कर लेना है, थर्टी डेज का। सो उसको हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। अब यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों thirty three point three three rupees एक दिन का यहाँ पे मेरा बजट है एड्स का। सो ये चीज़ हो जाती है आपकी। इसके बाद दोस्तों आपको नीचे में कई सारे ऑप्शंस दिख जाते हैं। सो यहाँ पे दोस्तों नेटवर्क्स के अंदर आपको क्या करना है, YouTube videos को आपको यहाँ से हटा देना है और आपको दोस्तों YouTube सर्च रिजल्ट को ही चूज करना है। YouTube videos पहले से आपका टिक होता है, उसको आपको हटा देना है। इसके बाद दोस्तों नीचे में लैंग्वेज का ऑप्शन है, तो जिस भी लैंग्वेज में आप वीडियो बनाते हैं उसको आपको यहाँ पे कर देना है सिलेक्ट। तो मैं यहाँ पे हिंदी को यहाँ पे सिंपली सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब दोस्तों लोकेशन का ऑप्शन है, तो यहाँ पे आप इंडिया को चूज कर सकते हैं या फिर एंटर अनदर लोकेशन पे टैप करके कई सारे अलग-अलग कंट्रीज को चूज कर सकते हैं। सो यहाँ पे दोस्तों इंडिया आप चूज कर सकते हैं, साथ में नेपाल, पाकिस्तान, बांग्लादेश, जहाँ जहाँ पे लोग हिंदी को समझते हैं, जहाँ पे आपकी जो भी लैंग्वेज की वीडियो है उस लैंग्वेज को जहाँ जहाँ पे लोग समझते हैं वो सारे कंट्रीज को आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। सो, इतना करने के बाद दोस्तों आपको नीचे में और भी कई सारे ऑप्शंस दिख जाते हैं, जैसे कि इन्वेंट्री टाइप और इन सारी चीज़ों को आपको स्किप कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे क्रिएट योर एड ग्रुप का ऑप्शन है। सो यहाँ पे भी सिंपली आपको अपने वीडियो का नाम लिख देना है। अब नीचे में दोस्तों डेमोग्राफिक्स का ऑप्शन है। सो यहाँ पे आप ये सारी चीज़ें सिलेक्ट कर सकते हैं कि आप कितने एज ग्रुप के ऑडियंस को टारगेट करना चाहते हैं। बाकी सारी चीज़ें यहाँ पे मेल फीमेल सारी चीज़ें आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों इसके नीचे आपको जो एक इंपॉर्टेंट चीज़ मिल जाता है वो है कीवर्ड्स का ऑप्शन। सो कीवर्ड का ऑप्शन काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। यहाँ पे आपको अपने YouTube वीडियो से रिलेटेड सारी कीवर्ड्स लिख देनी है और इन सारे कीवर्ड्स को अगर कोई YouTube के ऊपर सर्च करता है तो आपका वीडियो वहाँ पे फर्स्ट में शो होता है एज अ एड। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे कर देनी है, आपको सारा कीवर्ड्स यूज कर लेना है। आप यहाँ पे टॉपिक भी सिलेक्ट कर सकते हैं कि किस टॉपिक के ऊपर आप वीडियो बना रहे हैं। सो ये सारी डिटेल्स आपको अपने हिसाब से सिलेक्ट कर लेनी है।
अब बाकी सारी चीज़ों को आपको यहाँ पे स्किप कर देना है। नीचे में दोस्तों आपको एक ऑप्शन दिख जाता है बिडिंग का, तो यहाँ पे आपको मैक्सिमम सीवीवी को यहाँ पे सिलेक्ट करना है। सो यहाँ पे दोस्तों आपको ये सिलेक्ट करना है कि आप एक ऐड के ऊपर कितने पैसे खर्च करना चाहते हैं। सो यहाँ पे आप 0.50 कर सकते हैं, 0.25 कर सकते हैं, 0.35 कर सकते हैं, अपने हिसाब से आपको करना है। एक रुपये तक आप कितना भी चाहें उतना कर सकते हैं यहाँ पे। इसके बाद दोस्तों नीचे में आपको ऑप्शन दिख जाता है जहां पे आपको अपनी YouTube वीडियो का लिंक डालना होता है। सो यहाँ से आपको अपनी YouTube वीडियो का लिंक कॉपी कर लेना है और इसके बाद दोस्तों सिंपली आपको यहाँ पे लिंक को अपने पेस्ट कर देना है। सो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों आपका वीडियो आ जाता है। इसके बाद आप यहाँ पे थंबनेल सिलेक्ट कर सकते हैं, अपने वीडियो का टाइटल लिख सकते हैं, साथ में दोस्तों एक डिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें नेसेसरी होती है, रिक्वायर्ड होती है, तो इन सारी चीज़ों को आपको फिल करना होता है। और साथ में आप देख सकते हैं दोस्तों आपका जब वीडियो ऐड के थ्रू आएगा तो किस तरीके से आपके ऑडियंस को दिखेगा, वो चीज़ भी यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाती है। सो यहाँ पे दोस्तों ये सारी चीज़ें आपको फिल कर देनी है और इसके बाद क्रिएट कैंपेन के ऊपर आपको सिंपली क्लिक करना है। अब यहाँ पे दोस्तों आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाता है और ये आ जाता है दोस्तों वो पेज जहाँ पे आपको अपना प्रोमो कोड यूज़ करना है और क्या-क्या टर्म्स है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे आपको प्रोमो कोड का ऑप्शन दिख जाता है। सो मैं यहाँ से अपने प्रोमो कोड को यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ एंड यहाँ पे सिंपली पेस्ट कर दूंगा। सो इस जगह पे मैं पेस्ट कर देता हूँ प्रोमो कोड को। अप्लाई के ऊपर क्लिक करते ही प्रोमो कोड अप्लाई हो जाता है। तो दोस्तों प्रोमो कोड अप्लाई करने के बाद आपको पेमेंट करना होता है। तो पेमेंट के लिए आप पेटीएम यूज़ कर सकते हैं, अपना बैंक अकाउंट यूज़ कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड जो भी यूज़ करना है वो आप कर सकते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों टर्म्स क्या है कि गूगल आपको दो हज़ार रुपये का एड क्रेडिट तो देता है, लेकिन उसको क्लेम करने के लिए सबसे पहले आपको अपने गूगल एड के अकाउंट के अंदर कुछ पैसे डिपॉजिट करने होते हैं एंड उसका एड कैंपेन आपको चलाना पड़ता है। तो मान लीजिए दोस्तों अगर मैं पाँच सौ रुपये डिपॉजिट करता हूं या फिर एक हज़ार रुपये डिपॉजिट करता हूं और उसका एड कैंपेन चलाता हूं, तो दोस्तों अब यहाँ पे होगा क्या कि मुझे नौ सौ रुपये करीब वापस मिल जाएंगे। उन एक हज़ार रुपये में से सौ रुपये जो होंगे दोस्तों वो मेरे टैक्स में कट जाएंगे। तो यहाँ पे दोस्तों कंडीशन यही है कि आपको गूगल पैसे आपको वापस करेगा जो भी एड कैंपेन आप चलाते हैं फर्स्ट महीने में। और दोस्तों जो मैक्सिमम अमाउंट गूगल वापस करेगा, आपके अकाउंट में क्रेडिट करेगा Google Ads के, वो है दो हज़ार रुपए का। सो इस प्रोमो कोड को यूज करने से यही होगा दोस्तों कि अगर आप पच्चीस सौ रुपए का एड कैंपेन चलाते हैं तो आपको दो हज़ार रुपए वापस मिल जाएंगे अपने Google Ads के अकाउंट के अंदर एंड उसको आप वापस से फिर से यूज कर सकते हैं नए एड कैंपेन को चलाने के लिए। सो इससे बेसिकली फ़ायदा क्या होता है कि आप प्रोमो कोड को यूज़ करके डबल वैल्यू के एड्स को चला सकते हैं और यही दोस्तों आपको फ़ायदा मिलने वाला है इस वाले प्रोमो कोड से। बिल्कुल फ्री नहीं है, आपको पहले अपने पैसे से एड्स चलाने पड़ते हैं एंड इसके बाद दोस्तों आपको वो पैसे वापस अपने Google Ads के अकाउंट में मिल जाते हैं, जिससे आप फिर से एड्स को यहाँ पे चला सकते हैं।
तो दोस्तों ऑफर अच्छा है। वैसे भी दोस्तों कभी ना कभी गूगल ऐड के ऊपर आपको पैसे स्पेंड करने ही पड़ते हैं अगर आपको यूट्यूब के ऊपर प्रमोशन करना है तो। अगर आप यही काम फर्स्ट मंथ में करते हैं तो आपको जो पैसे हैं आपके वो वापस मिल जाते हैं गूगल एड क्रेडिट के फॉर्म में, और उससे आप फिर से नए एड्स को चला सकते हैं। सो दोस्तों बस इसी तरीके से आप Google Ads के थ्रू जेन्युइनली एड कैंपेन चला करके अपने YouTube चैनल को काफ़ी आसानी से ग्रो कर सकते हैं। तो बस आपको यही पेमेंट आपको कंप्लीट कर लेना है और इसके बाद आपका एड कैंपेन क्रिएट हो जाता है, आपके एड्स यूट्यूब के ऊपर शो होना स्टार्ट हो जाते हैं और उसी हिसाब से दोस्तों आपके पैसे वहां पे कटते जाते हैं। सो आई होप गाइस कि आपको ये वाला वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो दोस्तों ज़रूर से यार लाइक कर दीजिएगा, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड मैं मिलता हूँ अगली बार आपसे किसी नए वीडियो में। Thank you very much.